ठीक है, अभी सभी बच्चे क्या करेंगे, सामने स्क्रीन पर देखेंगे। अब कोई बच्चा चैट सेक्शन में टाइप नहीं करेगा। ठीक है बच्चों, तो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम क्लास नाइन्थ के लिए, आपको पता है हम क्लास नाइन्थ के लिए पढ़ रहे हैं। ठीक है, हम क्लास नाइन्थ के लिए विषय गणित यानी कि मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, और उसके अंदर भी हम क्या पढ़ रहे हैं, ज्यामिति यानी कि ज्योमेट्री पढ़ रहे हैं। ठीक है बच्चों, और ये सभी चीजें सभी को क्लियर है कि किसी भी बच्चे को क्या नहीं करना है, अपना माइक बार बार ओपन नहीं करना है, यानी कि उसको क्या करना है, म्यूट पे रहने देना है। और किसी बच्चे को कोई क्वेश्चन पूछना है तो वो अपने चैट सेक्शन में टाइप कर दे, और जो भी हम क्वेश्चन पूछेंगे वो आप जवाब दोगे पोल सेक्शन के अंदर। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, लास्ट क्लास में हमने ट्रायंगल्स पढ़ा था। जल्दी से टाइप करो कि हमने लास्ट क्लास में ट्रायंगल्स ही पढ़ा था, हमने त्रिभुज पढ़ी थी, यानी कि तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। लास्ट क्लास में हमने यही चीज पढ़ी थी। ठीक है बच्चों, तो यहीं से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, लास्ट क्लास में हमने ट्रायंगल्स पढ़ा था, त्रिभुज पढ़ा था, और त्रिभुज के बारे में हमने पढ़ा था कि त्रिभुज क्या होता है, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, तो अभी आपको चैट सेक्शन में कुछ नहीं टाइप करना है, तो आप सामने देखिए स्क्रीन पर, पहले चीजों को अच्छे से समझ लेंगे और तब हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, तब आपको उसके आंसर्स करने होंगे। देखो सामने आपको स्क्रीन पर एक त्रिभुज दिखाई जा रहा है, यानी कि त्रिभुज क्या होता है बच्चों, त्रिभुज क्या होता है कि तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति। ये तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति है, एक भुजा इसकी ये रही, एक भुजा इसकी ये रही और एक भुजा इसकी ये रही, यानी कि तीन भुजाओं से बंद आकृति, तीन भुजाओं से बंद आकृति को हम क्या बोलते हैं, त्रिभुज बोलते हैं, ट्रायंगल बोलते हैं। ठीक है बच्चों, हमने पढ़ा था कि त्रिभुज के पास में क्या होते हैं, तीन शीर्ष होते हैं। हमने लास्ट क्लास में ये भी पढ़ा था कि त्रिभुज के पास में क्या होते हैं, तीन शीर्ष होते हैं। हमने पढ़ा था त्रिभुज के पास में क्या होती है, तीन भुजाएँ होती हैं, और हमने पढ़ा था त्रिभुज के पास में क्या होते हैं, तीन कोण होते हैं। तो एक बार इनको फिर से देख लेते हैं कि अगर तीन शीर्ष होते हैं त्रिभुज के पास में तो शीर्ष कौन से हैं। देखो आपको नीले पेन से दिखाई दे रहा कि ये वाला कॉर्नर यानी कि ये वाला वर्टेक्स क्या कहलाएगा, शीर्ष कहलाएगा। इसको आपने नाम दे दिया ए, और सिखाया भी था कि ए बी सी डी के बड़े लेटर से इनको लिखा जाता है, यानी कि शीर्ष बी हो गया, यानी कि वर्टेक्स बी हो गया, और ये क्या हो गया, वर्टेक्स सी हो गया, और ए बी सी डी के बड़े लेटर से इनको हम लिखते हैं। ठीक है, फिर हमने कहा इसके अंदर तीन भुजाएँ होती हैं। अब भुजाएँ देख लेते हैं तीन कौन कौन सी हैं जल्दी से, कि एक भुजा ये रही, ठीक है बच्चों, दूसरी भुजा अब अब दूसरे कलर से बना के दिखा देते हैं, दूसरी भुजा ये रही, ठीक है, और तीसरी भुजा ये रही। ठीक है, यानी कि त्रिभुज के पास में क्या हो गई, तीन शीर्ष हो गए और तीन भुजाएँ हो गई। ठीक है, त्रिभुज के पास में क्या होते हैं, तीन कोण होते हैं। अब तीन कोण भी देख लेते हैं, यानी कि एक कोण तो त्रिभुज का ये रहा जिसको हम बोलेंगे कोण ए, एक कोण त्रिभुज का ये रहा जिसको हम बोलेंगे कोण बी, और एक कोण ये रहा त्रिभुज का जिसको हम बोलेंगे कोण सी। ठीक है बच्चों, यानी कि एक त्रिभुज को लिखने के लिए, यानी कि एक त्रिभुज के पास में क्या होते हैं, तीन तो वर्टेक्स यानी कि तीन शीर्ष होते हैं, तीन भुजाएँ यानी कि तीन साइड्स होती हैं, और तीन कोण यानी कि तीन एंगल होते हैं त्रिभुज के पास में। ठीक है बच्चों, फिर हमने पढ़ा था निरूपण ऑफ़ ए त्रिभुज, यानी कि निरूपण, त्रिभुज का निरूपण कैसे करते हैं, यानी कि हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था रिप्रेजेंटेशन ऑफ़ अ ट्रायंगल, कि किसी भी ट्रायंगल को अगर आपको लिखना है तो किस तरीके से लिखोगे। आप अगर इसको लिखोगे तो आप एक छोटा सा ट्रायंगल बनाओगे, ट्रायंगल, और लिख दोगे ट्रायंगल ए बी सी। तो इतनी चीजें सभी बच्चों को क्लियर है, तो आप जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ सर हमने इतना लास्ट क्लास में पढ़ा था और ये हमें रिवाइज भी हो गया है। ठीक है, अगर इतनी चीजें सभी को क्लियर है तो जल्दी से क्या करें, वो वाई टाइप करें। ठीक है बच्चों, ठीक है। अभी क्या करना है, किसी को चैट सेक्शन में कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो चैट सेक्शन हम आपका एक सेकंड मतलब 20 सेकंड के लिए बंद करते हैं, परेशान होने की बात नहीं है। अब आपको क्या दिखाई देगा, स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई देगा। सभी को ये क्वेश्चन पहले सोल्व करना है, मतलब क्या हुआ है, रिकॉल टेस्ट है आपका। आपको इसका आंसर किसमें करना है, पोल सेक्शन के अंदर, पोल सेक्शन के अंदर जाकर के करना है। ठीक है, तो ये लास्ट क्लास में भी डिस्कस हुआ था कि निम्न में से कौन सा त्रिभुज नहीं है, कि which of the following is not a triangle, कि इनमें से कौन सा त्रिभुज नहीं है, which of the following is not a triangle. तो सभी बच्चे इसके अंदर पोल के, पोल सेक्शन के अंदर इसका आंसर पोल करेंगे, इसका आंसर सभी बच्चे पोल सेक्शन के अंदर वोट करेंगे। ठीक है, जिन बच्चों के पास में पोल का आंसर मतलब पोल ऑप्शन नहीं आता है, परेशान होने की बात नहीं है, उनके लिए अभी सिर्फ 10 सेकंड के अंदर चैट सेक्शन ओपन किया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो जल्दी से आप जितने बच्चे वोट कर सकते हैं, जिनके पास में पोल करने का ऑप्शन आता है, वो जल्दी से अपना आंसर वोट कर दें। तो 10 सेकंड का टाइम आपके पास में, ten nine eight seven six five four three two one, यानी कि ज्यादातर बच्चे क्या कर चुके हैं, अपना आंसर वोट कर चुके हैं। अब जिनके पास में वोट का ऑप्शन नहीं आता, पोल का ऑप्शन नहीं आता, वो जल्दी से क्या जाएँगे, चैट सेक्शन में जाएँगे और अपने जल्दी से ऑप्शन टाइप करेंगे। ठीक है बच्चों, ठीक है, यानी कि which of the following is not a triangle. तो सभी बच्चे टाइप करना बंद कर देंगे। सामने देखिए स्क्रीन पर सभी बच्चे, इनमें से पूछा गया है which of the following is not a triangle. हम ट्रायंगल को जानते हैं, क्या जानते हैं, यानी कि हम त्रिभुज को जानते हैं। त्रिभुज की कितनी भुजाएँ होती है, तीन भुजाएँ होती है, यानी कि तीन भुजाओं से बंद आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं। देखते हैं ऑप्शन एक के अंदर कितनी भुजाएँ हैं, एक भुजा, ये दूसरी भुजा और ये हमारे पास में तीसरी भुजा, यानी कि इसकी तो तीन भुजाएँ हैं और जिनकी तीन भुजाएँ होती है वो क्या कहलाता है, त्रिभुज कहलाता है। यानी कि ये तो क्या हो गया हमारे पास में, त्रिभुज हो गया। देखते हैं ऑप्शन नंबर बी को, जब आप इसको बनाओगे तो एक भुजा ये रही, एक भुजा ये रही और एक भुजा ये रही, यानी कि भी तीन भुजाओं से बंद आकृति है। जो भी तीन भुजाओं से बंद आकृति होती है उसको त्रिभुज कहते हैं, यानी कि ये भी क्या हो गया, एक त्रिभुज हो गया। देखते हैं हम हमारे पास में जो सी ऑप्शन है, जब आप इसको बनाओगे तो एक भुजा ये रही, एक भुजा इसकी ये रही और एक भुजा इसकी ये रही, यानी कि इसके पास में भी कितनी भुजाएँ हैं, इसकी भी तीन भुजाएँ हैं और तीन भुजाओं से बंद आकृति क्या कहलाती है आपकी, त्रिभुज कहलाती है। अब चलते हैं फोर्थ ऑप्शन के पास में, देखते हैं इसके पास में, जब आपने इसको बनाया होगा फोर्थ में तो एक भुजा इसकी ये रही, एक भुजा इसकी ये रही, एक, फिर आपने दूसरी भुजा ऐसे बनाई होगी इसके अंदर, फिर आपने इसके अंदर तीसरी भुजा बनाई होगी, और फिर आपने इसके अंदर चौथी भुजा बनाई होगी। यानी कि तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति नहीं है, इसलिए ये क्या नहीं है, इसलिए त्रिभुज नहीं है। और हमें तो यही पूछा गया था which of the following is not a triangle, यानी कि हमारा ऑप्शन डी क्या हो गया, सही हो गया है। देखते हैं इसका सही आंसर क्या है स्क्रीन पर, यानी कि ऑप्शन डी क्या है इसका सही आंसर है कि ऑप्शन डी, ठीक है। अब आप जल्दी से चैट सेक्शन के अंदर टाइप कीजिए कि ठीक है सर, इतना तो हमें सारी चीजें क्लियर है, अब आगे पढ़ते हैं कि ट्रायंगल्स को जल्दी से खत्म करते हैं ताकि फिर कुछ नया टॉपिक भी हम पढ़ेंगे अच्छे से। ठीक है बच्चों, ठीक है, तो सभी बच्चे क्या करेंगे, चैट सेक्शन में लिखना बंद करेंगे, ठीक है, और उनको क्या करेंगे, सामने स्क्रीन पे देखेंगे सभी बच्चे। आज हम क्या पढ़ेंगे, ट्रायंगल्स बेस्ड ऑन एंगल्स, यानी कि हम पढ़ेंगे कोण के आधार पर, कोण के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, कोण के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, यानी कि अभी तक हम त्रिभुज को पढ़ चुके हैं। चैट सेक्शन में मत लिखो अभी, सामने सभी बच्चे स्क्रीन पे देखेंगे। तो अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं त्रिभुज, यानी कि हम त्रिभुज को जानते हैं,
सर आवाज नहीं आ रही।
ठीक है। आवाज आ रही है बच्चों जिनको, हाँ ठीक है, अपना माइक बंद रखिए।
आ रही है।
जिनको ऐसा लगता है कि स्क्रीन नहीं दिखाई दे रही है या फिर आवाज नहीं आती है, वो जल्दी से क्या करे बच्चा, अपनी क्लास को फिर से रिज्वाइन कर लिया करो, क्योंकि क्या होता है ना, नेटवर्क की दिक्कत हो जाती है कभी कभार, तो इसीलिए किसी का नुकसान भी नहीं होगा आपको। अगर ऐसा लगता है कि आवाज नहीं आ रही है, स्क्रीन नहीं दिखाई, तो जल्दी से आप क्लास क्या कर लिया करो, फिर से ज्वाइन कर लिया करो, ठीक है बच्चों। देखो, हम त्रिभुज के बारे में जानते हैं, हमने त्रिभुज को पढ़ रखा है। हम अब क्या पढ़ेंगे, त्रिभुज को, यानी कि हम त्रिभुज के प्रकार पढ़ेंगे, त्रिभुज के प्रकार। और त्रिभुज के प्रकार हम दो तरीके से पढ़ेंगे। कितने तरीके से पढ़ेंगे, दो। यानी कि एक तो हम पढ़ेंगे कौन सा, जो सामने हमें पहला दिखाई दे रहा है कि कोण के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, यानी कि अगर आप अपने नोट्स बना रहे होंगे तो सबसे पहले आप लिख लेंगे, यानी कि हम त्रिभुज को दो प्रकार से पढ़ेंगे। एक तो पढ़ेंगे कोण के आधार पर, किसके आधार पर, कोण के आधार पर, कोण के आधार पर। दूसरा हम त्रिभुज को किसके आधार पर पढ़ेंगे, दूसरा हम त्रिभुज को पढ़ेंगे भुजाओं के आधार पर। किस पर, भुजाओं के आधार पर, ठीक है बच्चों, भुजाओं के आधार पर, ठीक है। अब चलते हैं आगे कि हम त्रिभुज को दो तरीके से पढ़ेंगे, एक तो कोण के आधार पर और एक हम पढ़ेंगे भुजाओं के आधार पर, ठीक है बच्चों। ठीक है, आगे चलते हैं। देखो सभी बच्चे अपना माइक बंद कर लो। कोण के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, कोण के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, यानी कि ट्रायंगल्स बेस्ड ऑन एंगल्स, यानी कि अब आप ट्रायंगल के बारे में पढ़ोगे जो एंगल्स के बारे में, यानी कि कोण के आधार पर आपको विभाजित किए गए हैं। कोण के आधार पर जो त्रिभुज होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, त्रिभुज के प्रकार जो कोण के आधार पर होते हैं वो तीन होते हैं, ठीक है।
तीन।
कौन कौन से होते हैं, ठीक है, एक होता है हमारे पास में न्यून कोण त्रिभुज, क्या होता है हमारे पास में, न्यून कोण त्रिभुज। दूसरा क्या होता है हमारे पास में, दूसरा होता है हमारे पास में समकोण त्रिभुज, और तीसरा क्या होता है हमारे पास में?
अधिक
अधिक कोण त्रिभुज। देखो बच्चों, माइक सभी बच्चे बंद रखेंगे। अगर आप माइक बंद नहीं करोगे, देखो ये सारी चीजें रिकॉर्ड होती है और आपके स्कूल के टीचर्स तक सभी चीजें जाती है, ठीक है। यानी कि आप जो भी चीजें करते हो वो सारी चीजें आपके स्कूल के टीचर देखते हैं सभी लोग, ठीक है। तो ऐसा मत क्या करो। देखो त्रिभुज के प्रकार यानी कि टाइप्स ऑफ ट्रायंगल हम किसके आधार पर पढ़ रहे हैं? कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। तो कोणों के आधार पर जो त्रिभुज का प्रकार होता है, पहला कौन सा होता है हमारे पास में? न्यून कोण त्रिभुज, यानी कि इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं एक्यूट एंगल ट्रायंगल। दूसरा होता है समकोण त्रिभुज, ये जिसको हम बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। और तीसरा क्या होता है हमारे पास में? अधिक कोण त्रिभुज, यानी कि ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। अच्छा, किसी भी बच्चे ने ये नहीं कहा सर हम कोण तो पढ़ चुके हैं, यानी कि आप कोण पढ़ चुके हैं ना, जल्दी से टाइप करो कि हाँ सर हम एंगल्स के बारे में जानते हैं, यानी कि हम कोण पढ़ चुके हैं, हम कोण के प्रकार पढ़ चुके हैं, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। यानी कि सभी बच्चे कोण के प्रकार पढ़ चुके हैं, सभी कोण के बारे में जानते हैं, ठीक है। अभी चैट सेक्शन में लिखना बंद करेंगे और जब आपसे पूछा जाएगा आप तब चैट करेंगे, यानी कि तब आप टाइप करेंगे चैट सेक्शन के अंदर। तो त्रिभुज के प्रकार यानी कि कोण के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। चैट सेक्शन में लिखना बंद कीजिए, सामने देखिए सभी बच्चे स्क्रीन पर कि कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से तीन प्रकार? पहला होता है हमारे पास में न्यून कोण त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं एक्यूट एंगल ट्रायंगल। दूसरा होता है हमारे पास में समकोण त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। और तीसरा होता है अधिक कोण त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। इतनी चीजें सभी बच्चों को क्लियर हो गई हैं। जल्दी से आप जल्दी से टाइप कीजिए, अगर सभी बच्चों को क्लियर हो गया है वाई टाइप कीजिए कि हाँ कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, ठीक है बच्चों, कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। आप टाइप करना बंद कीजिए और आगे देखते हैं कौन कौन से प्रकार होते हैं। एक होता है हमारे पास में सबसे पहला न्यून कोण त्रिभुज। कौन सा होता है सबसे पहला हमारे पास में? न्यून कोण त्रिभुज। तो सभी बच्चे पहले हमें बताएँगे, आप सामने देखिए स्क्रीन पर जब टाइप करना जो आपसे पूछा जाएगा, सभी बच्चे बताएँगे कि जो न्यून कोण होता है, जो न्यून कोण होता है बताइए कौन सा होता है। कि सर जो न्यून कोण होता है वो 90 डिग्री से बड़ा होता है। अगर 90 डिग्री से बड़ा होता है तो आप एक टाइप करेंगे, और अगर न्यून कोण 90 डिग्री का होता है तो आप दो टाइप करेंगे, और अगर न्यून कोण 90 डिग्री से छोटा है तो आप क्या करेंगे, तीन टाइप करेंगे। जल्दी से कि अगर कोण हमारे पास में 90 डिग्री से बड़ा होता है तो आप एक टाइप करोगे, अगर न्यून कोण 90 के बराबर होता है तो आप दो टाइप करोगे, और अगर न्यून कोण 90 से छोटा होता है तो आप तीन टाइप करोगे, ठीक है। यानी कि सभी बच्चों को पता है न्यून कोण क्या होता है, 90 डिग्री से छोटे वाले कोण न्यून कोण कहलाते हैं, ठीक है। अभी टाइप करना बंद कीजिए, जब आपसे कुछ पूछा जाएगा तब आप फिर से बताएँगे। यानी कि न्यून कोण त्रिभुज को हम पढ़ते हैं फिर से, यानी कि पहला त्रिभुज है न्यून कोण त्रिभुज। यदि किसी त्रिभुज के सभी कोण, यदि किसी त्रिभुज के सभी कोण, सभी का मतलब क्या है कि त्रिभुज के अंदर तीन कोण होते हैं और तीनों के ही बारे में कहा जा रहा है। यदि किसी त्रिभुज के सभी कोण 90 डिग्री से कम है, 90 डिग्री से कम है, अगर त्रिभुज के, यदि किसी त्रिभुज के सभी कोण 90 डिग्री से कम है तो वह न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है, तो वह न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। हम देखते हैं जो हमें आकृति दिखाई गई है उदाहरण के लिए त्रिभुज ए बी सी, जो त्रिभुज ए बी सी हमें दिख रहा है, अगर हम देखेंगे तो त्रिभुज एबीसी में जो कोण ए है वो कितना है? 40 डिग्री है। जो कोण बी है वो कितना हमें दिखाई दे रहा है? पिछहत्तर डिग्री दिखाई दे रहा है। और जो कोण सी है वो हमें पैंसठ डिग्री दिखाई दे रहा है। क्या सभी कोण 90 डिग्री से कम है? क्या सभी कोण 90 डिग्री से कम है? यदि सभी कोण 90 डिग्री से कम है तो सभी बच्चे वाई टाइप करेंगे कि हाँ सर, जितने भी कोण इस आकृति में दिखाए गए हैं वो सभी 90 डिग्री से कम है। ठीक है, यानी कि सभी कोण क्या है? 90 डिग्री से कम है। ठीक है, अभी टाइप करना बंद कीजिए, फिर से आपसे कुछ पूछा जाएगा तब आप टाइप करेंगे। तो इस दिखाई गई आकृति में कि सभी त्रिभुज, यानी कि इस त्रिभुज के अंदर जितने भी कोण हैं सभी कोण क्या है? 90 डिग्री से कम है, इसीलिए यह त्रिभुज क्या कहलाएगा? यह त्रिभुज कहलाएगा आपका न्यून कोण त्रिभुज, यानी कि क्या कहलाएगा आपका? एक्यूट एंगल ट्रायंगल। ठीक है बच्चों, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज
Acute angle.
से बच्चे माइक बंद रखेंगे पहले, कि एक ऐसा त्रिभुज जिसके अंदर सभी कोण क्या होते हैं? सभी कोण 90 डिग्री से कम होते हैं, वो त्रिभुज क्या कहलाता है आपका? न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं थोड़ा सा आगे। इतनी चीज सभी को क्लियर हो गई होगी। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं आगे। दूसरा हम पढ़ेंगे समकोण त्रिभुज। अब आप जल्दी से बताओगे कि समकोण क्या होता है। आप स्क्रीन पे देखिए, ऑप्शन जब टाइप करना कि सर समकोण वो होता है जो कोण 90 डिग्री से छोटा होता है, या फिर सर समकोण वो होता है जो कोण 90 डिग्री के बराबर होता है, या फिर आपको तीन टाइप करना है सर समकोण वो होता है जो 90 डिग्री से बड़ा होता है। बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है कि सर एक कोण अगर 90 डिग्री से छोटा है वो समकोण होता है, या फिर वो कोण जो 90 डिग्री का होता है वो समकोण होता है, या फिर जो कोण 90 डिग्री से बड़ा होता है वो समकोण होता है। ठीक है, यानी कि सभी बच्चों का आंसर आ गया टू, यानी कि हमारे पास में जो समकोण होता है एक ऐसा कोण जिसका मान 90 डिग्री का होता है वो क्या कहलाता है? समकोण कहलाता है। ठीक है बच्चों, टाइप करना बंद कीजिए और सभी बच्चे सामने स्क्रीन पर देखेंगे। ठीक है, यानी कि ये चीज तो हमें क्लियर हो गई कि समकोण क्या होता है। तो अब समकोण त्रिभुज के बारे में पढ़ लेते हैं कि समकोण त्रिभुज क्या होता है। यदि किसी त्रिभुज में, अब देखो लिखा है एक कोण, सिर्फ कितना कोण, एक कोण 90 डिग्री का है तो वह समकोण त्रिभुज कहलाता है। अभी हमने पीछे पढ़ा था तीनों कोण के बारे में, ठीक है, पीछे हमने पढ़ा था तीनों कोणों के बारे में, लेकिन पर हमें सिर्फ इस बार क्या देखना है, यदि किसी त्रिभुज में एक कोण, सिर्फ और सिर्फ एक कोण अगर 90 डिग्री का है तो वह समकोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है, अब किसी बच्चे के मन में आ रहा होगा सर क्या दो कोण 90 डिग्री के नहीं हो सकते या फिर तीनों 90 के नहीं हो सकते? नहीं, सिर्फ हमें एक ही कोण 90 डिग्री का मिलना चाहिए। अगर एक कोण हमें 90 डिग्री का मिल जाता है तो वो कोण क्या, वो त्रिभुज क्या कहलाता है आपका? समकोण त्रिभुज कहलाता है। देखते हैं जो हमें आकृति दिखाई गई है कि जो ट्रायंगल एबीसी हमें दिखाया गया है, ट्रायंगल ए बी सी, इसके अंदर आप जल्दी से टाइप करें कि कौन सा कोण इसके अंदर 90 डिग्री का कोण आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको कोण ए 90 डिग्री का दिखाई दे रहा है तो आप वन टाइप करें, अगर आपको कोण बी 90 डिग्री का दिखाई दे रहा है तो आप दो टाइप करें, और अगर आपको कोण सी 90 डिग्री का दिखाई दे रहा है तो आप तीन टाइप करें।
ठीक है, यानी कि सभी बच्चों को पता है कि दो, यानी कि जो बी कोण है वो क्या है, नब्बे डिग्री का कोण है। ठीक है बच्चों, यानी कि इस त्रिभुज के अंदर एक कोण नब्बे डिग्री का है, ये रहा, और ये कैसा कोण, ये, ये कैसा त्रिभुज हो गया, ये हो गया समकोण त्रिभुज। ठीक है बच्चों, अब टाइप करना बंद करें और सामने देखें। आपने एक चीज और पढ़ी होगी कि समकोण 90 डिग्री के कोण को कैसे हम निरूपण करते हैं, यानी कि कैसे उसको रिप्रेजेंट कैसे, कैसे करते हैं। तो आपने एक सिंबल पढ़ा होगा कि अगर कोई 90 डिग्री का कोण होता है तो आपको 90 डिग्री के कोण को बताने के लिए ऐसे बताना पड़ता है कि सर ये कोण 90 डिग्री का है, ऐसा, यानी कि कुछ आप ऐसा करके लगाते हो तो इससे हमें पता लग जाता है ये कोण कितने का है, 90 डिग्री का है। जैसे कि हम ये फिगर बना दें, बट ये 90 डिग्री का दिख नहीं रहा है हमें कि 90 डिग्री का है, पर अगर किसी बच्चे ने इसको ऐसे लगा दिया तो ये क्या कहलाएगा कि ये कोण 90 डिग्री का कोण है। ठीक है बच्चों, कि 90 डिग्री के कोण को हम इसी तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये चीज समझ में आ गई होगी सभी को। अगर सभी बच्चों को चीज समझ में आ गई तो वो जल्दी से वाई टाइप करे कि हाँ सर इतना तो हमें समझ में आ गया है। ठीक है, यानी कि सभी बच्चों को समकोण त्रिभुज समझ में आ गया है कि समकोण त्रिभुज क्या होता है, यानी कि सिर्फ अगर एक कोण 90 डिग्री का मिल जाए तो वो समकोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है, तो हम इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा चीज भी देख लेते हैं। तो इतना तो हमें समझ में आ गया कि समकोण त्रिभुज क्या होता है। सभी बच्चे टाइप करना बंद करेंगे, सभी बच्चे टाइप करना बंद करेंगे। अभी किसी बच्चे के मन में यह आया होगा कि सर क्या दो कोण 90 डिग्री के नहीं हो सकते किसी, किसी त्रिभुज के अंदर, कि क्या कोण दो नब्बे, यानी कि अगर मान लो त्रिभुज है, ये त्रिभुज है एबीसी, तो क्या सर इसके अंदर ए कोण भी 90 डिग्री का नहीं हो सकता? कि हम मान लें कि सर ए कोण और बी कोण दोनों नब्बे नब्बे के हो जाए? नहीं, किसी भी त्रिभुज के अंदर, किसी भी त्रिभुज के अंदर एक प्रॉपर्टी है, आप इसको आगे जाके पढ़ोगे, हम आपको थोड़ा सा भी बता देते हैं, बट आप इसको आगे भी पढ़ोगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। बच्चे माइक बंद रहने दीजिए सभी। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ठीक है बच्चों, तो अगर दो कोण अगर नब्बे नब्बे के हो गए तो तीसरा कोण तो जीरो होना पड़ेगा, यानी कि ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, इसीलिए कभी भी त्रिभुज के अंदर दो कोण 90 डिग्री के नहीं हो सकते, सिर्फ एक ही कोण 90 डिग्री का हो सकता है। ठीक है बच्चों, तो अब हम आगे चलते हैं। अब हमारे पास में क्या है, अधिक कोण त्रिभुज। अब आप हमें पहले बताओगे कि अधिक कोण क्या होता है, जल्दी से आप ऑप्शन टाइप करेंगे। देखो कि सर अधिक कोण क्या होता है, कि अधिक कोण वो कोण होता है जो कोण मान लो 90 डिग्री का होता है, वो अधिक कोण होता है, ऑप्शन नंबर वन। दूसरा कि सर जो कोण 90 से बड़ा होता है वो अधिक कोण होता है, या फिर ऑप्शन नंबर थ्री सर जो कोण हमारा 90 से छोटा होता है वो अधिक कोण होता है। ठीक है, यानी कि 90 डिग्री से जो बड़ा होता है वो हमारा अधिक कोण होता है, पर उसकी एक लिमिट भी होती है कि वो 90 से तो बड़ा हो लेकिन पर वो 180 डिग्री से छोटा भी हो। ठीक है बच्चों, ठीक है, यानी कि सभी को पता है अधिक कोण क्या होता है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं किस चीज के बारे में, अधिक कोण त्रिभुज के बारे में। ये हमारा तीसरा त्रिभुज है, अधिक कोण त्रिभुज। ठीक है, अभी टाइप करना बंद करेंगे और सभी बच्चे सामने देखेंगे। यदि किसी त्रिभुज में, यदि किसी त्रिभुज में एक कोण की माप, यदि किसी त्रिभुज में एक कोण की माप 90 डिग्री से अधिक है, 90 डिग्री से अधिक है, तो वह अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। देखो, अगर कोई बच्चा हैंड राइज कर रहा है तो आप क्या करें, आप चैट सेक्शन में अपना कोई भी डाउट है तो वो टाइप करके भेज सकते हो, हम देख लेंगे बच्चे। ठीक है, यदि किसी त्रिभुज में एक कोण की माप 90 डिग्री से अधिक है, यदि किसी त्रिभुज में एक कोण की माप 90 डिग्री से अधिक है तो वह अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, यानी कि हमें एक आकृति यानी कि एक त्रिभुज नीचे दिखाया गया है, त्रिभुज ए बी सी, और इसके अंदर हमें तीनों कोण दिख भी रहे हैं कि त्रिभुज ए बी सी के अंदर, कि त्रिभुज ए बी सी के अंदर जो कोण ए है वो 40 डिग्री का है सर, जो कोण बी है वो 30 डिग्री का है, और जो कोण सी है वो 110 डिग्री का है। ठीक है बच्चों, तो इसके अंदर कौन सा कोण, देखो कोई बच्चा अगर हैंड राइज कर रहा है तो प्लीज हैंड राइज मत करो, इससे क्लास के अंदर डिस्टर्ब भी होता है। ठीक है, वरना तो क्लास से फिर निकालने का भी ऑप्शन आता है, पर हम नहीं चाहते किसी को क्लास से बाहर निकाला जाए। आप अच्छे से बैठकर पढ़िए और अच्छे से समझिए। ठीक है बच्चों, देखो त्रिभुज एबीसी में कोण ए कितना है, 40 डिग्री का है, कोण बी कितना है, 30 डिग्री का है, और कोण सी कितना है, 110 डिग्री का है। तो सभी बच्चे बताएँगे 90 डिग्री से अधिक कोण कौन सा है इसके अंदर, कि एक ऐसा कोण जो 90 डिग्री से अधिक है वो कौन सा है। सभी बच्चे टाइप करेंगे। ठीक है, यानी कि सभी बच्चे पहले ही टाइप कर चुके हैं कि सी कोण 110 डिग्री का है और वो अधिक कोण है। ठीक है, तो किसी भी त्रिभुज के अंदर अगर एक कोण की माप 90 डिग्री से अधिक होती है तो वह अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है, चैट सेक्शन बंद कीजिए बच्चों, टाइप करना बंद कीजिए और सामने देखेंगे सभी बच्चे। सिर्फ आप इतना बताओगे कि अभी हमने क्या पढ़ा है, अभी हमने पढ़ा है कि जो त्रिभुज होते हैं, हमने त्रिभुज के बारे में सब कुछ पढ़ लिया है, और हमने क्या पढ़ लिया है कि कोणों के आधार पर, कोणों के आधार पर अगर हम बात करें त्रिभुज को, तो कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कि कोणों के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। पहला त्रिभुज कौन सा होता है, पहला त्रिभुज होता है हमारे पास में न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज। दूसरा त्रिभुज कौन सा होता है हमारे पास में, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। और तीसरा कोण, तीसरा त्रिभुज कौन सा होता है हमारे पास में, तीसरा होता है हमारे पास में अधिक कोण त्रिभुज। ठीक है, इतना सभी को याद है, अधिक कोण त्रिभुज। ठीक है बच्चों, तो अभी क्या करना है आप सभी को कि आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन दिखाया जाएगा, सिर्फ जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ इतनी सभी चीजें क्लियर हैं सभी बच्चों को, और फिर टाइप करना बंद कर देंगे।
ठीक है, यानी कि सभी बच्चों को इतनी चीजें क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं है। ठीक है, तो हम दो मिनट के लिए आपका, दो मिनट नहीं, आपका सिर्फ साठ सत्तर सेकंड के लिए आपका चैट सेक्शन बंद करते हैं और आपको अपनी स्क्रीन पे क्या दिखाई देगा, अब आपको एक क्वेश्चन दिखाई देगा। आप जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें और आपको इसका आंसर पता है कहाँ करना है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको करना है पोल सेक्शन के अंदर। पहले आप इसको अच्छे से सॉल्व कर लें और तब आप क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे पोल सेक्शन के अंदर। ठीक है बच्चों, क्या दिया गया है, which of the following, which of the following is right angle triangle, कि निम्नलिखित में से कौन समकोण, निम्नलिखित में से समकोण त्रिभुज कौन सा है। ठीक है बच्चों, जल्दी से। और जिनके पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता, यानी कि वो पोल में आंसर नहीं कर पाते, वो जल्दी से क्या करें, अपना क्वेश्चन सोल्व कर लें और सोल्व करने के बाद में जल्दी से अपनी कॉपी पर लिख ले, ताकि जब चैट सेक्शन में लिखने का मौका मिले तो जल्दी से टाइप कर दे। ठीक है, तो आपके पास में सिर्फ पांच सेकंड है। पांच, चार, तीन, दो, एक। यानी कि ज्यादातर बच्चे क्या कर चुके हैं, पोल के अंदर अपना आंसर कर चुके हैं। तो पोल सेक्शन बंद किया जाता है। जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाएं और जल्दी से वो मैसेज अपना, मतलब चैट के अंदर अपना ऑप्शन भेज दे कि सर ये हमारी तरफ से सही आंसर है। ठीक है बच्चों, अब ये टाइप करना बंद कीजिए और सामने स्क्रीन पे देखते हैं, देखते हैं इसका सही आंसर कौन सा है। तो निम्नलिखित में से समकोण त्रिभुज कौन सा है। ठीक है बच्चों, टाइप करना बंद कर दीजिए और सभी बच्चे सामने देखेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, सभी बच्चे टाइप करना बंद कीजिए और सामने देखेंगे। निम्नलिखित में से समकोण त्रिभुज कौन सा है, which of the following is a right angle triangle. तो सबसे पहले हम ऑप्शन ए के पास में जाते हैं। ऑप्शन ए में देखा, क्या हमें कोण एफ पता है? नहीं। क्या हमें कोण पी पता है? नहीं पता। क्या कोण क्यू की माप पता है? नहीं पता। क्या कोण आर की माप पता है? नहीं पता। हमें किसी की माप नहीं पता, लेकिन पर हमें देखने में, यानी कि बाय ऑब्जर्वेशन, यानी कि देखने से हमें क्यों ऐसा लग रहा है कि नब्बे डिग्री से एक बड़ा कोण है, कि एक नब्बे डिग्री से बड़ा कोण है, क्योंकि अगर नब्बे डिग्री का होता तो शायद ये कुछ ऐसा सीधा हमें दिखाई देता, और फिर वहां पर क्या होता कि नब्बे डिग्री के कोण पे तो ऐसा निशान भी लगा होता है, यानी कि इसमें तो कोई भी नब्बे डिग्री का कोण नहीं है, क्योंकि समकोण त्रिभुज में सम के अंदर ही छिपा हुआ है, समकोण के अंदर कि हमें एक नब्बे डिग्री का कोण ढूंढना है। हम गए ऑप्शन नंबर बी के पास में, ये तो तीस डिग्री है, ये हमारे पास में छियालीस डिग्री है और ये हमारे पास में अट्ठानवे डिग्री है। क्या कोई सा कोण हमारे पास में नब्बे डिग्री का कोण है? नहीं है। आप कह दोगे बी ऑप्शन भी हमारा सही नहीं है, क्योंकि इसके अंदर भी कोई सा कोण नब्बे डिग्री का नहीं है, क्योंकि समकोण त्रिभुज कौन सा होता है? समकोण त्रिभुज वो होता है जिसके अंदर नब्बे डिग्री का कोण होता है।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी के पास में जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी के पास में गए तो इसके अंदर क्या है, कोण एक भी साठ डिग्री का है, कोण बी भी साठ डिग्री का है, सॉरी कोण पी भी साठ डिग्री का है, कोण टी भी साठ डिग्री का है और कोण एस भी साठ डिग्री का है। यानी कि इसमें भी कोई सा कोण नब्बे डिग्री का नहीं है, यानी कि ये भी हमारा ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। अब चलते हैं ऑप्शन डी के पास में। देखो डी में ये भी कोई नब्बे डिग्री का नहीं है, ये भी नब्बे डिग्री का नहीं है, बट ऑप्शन बी अगर यानी कि कोण बी को देखोगे तो ये एक नब्बे डिग्री का कोण है, यानी कि हमें जो कोण बी मिल गया है वो एक नब्बे डिग्री का कोण मिल गया है। और जिस त्रिभुज के अंदर एक कोण नब्बे डिग्री का होता है वो क्या कहलाता है, हमारा समकोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, देखते हैं इसका कौन सा आंसर सही है, ऑप्शन डी। तो जितना इत, जो भी यहाँ तक जितना पढ़ाया गया है अगर सभी बच्चों को समझ में आ गया है तो वो जल्दी से वाई टाइप करे, फिर हम आपसे एक और क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, ठीक है, यूट्यूब का लिंक सभी को मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, तो टाइप करना बंद करें, टाइप करना बंद करें, टाइप करना बंद करें और सामने स्क्रीन पे देखें एक क्वेश्चन फिर से आ गया है, यानी कि चैट सेक्शन पहले बंद किया जाता है सभी के लिए, और जल्दी से वो क्या करें, इस क्वेश्चन का आंसर पोल सेक्शन के अंदर जाकर करें। ठीक है बच्चों, पहले आप इसको अच्छे से सोल्व कर लो और फिर सभी बच्चे क्या करेंगे, पोल सेक्शन के अंदर इसका आंसर जल्दी से पोल करेंगे, वोट करेंगे। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, क्वेश्चन है हमारे पास में, दिए गए चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है, which triangle is shown in the given figure, which triangle is shown in the given figure, दिए गए चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है। ठीक है, जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो जल्दी से सोल्व करके अपना ऑप्शन कॉपी पर लिख ले, ताकि जैसे आपको चैट सेक्शन में टाइप करने का मौका मिले वैसे आप क्या कर दो, टाइप कर दो। ठीक है, पाँच सेकंड का टाइम हो रहा है आप सभी के पास में, जल्दी से आप वोट कर दीजिए। Five four three two one. ठीक है, तो मैक्सिमम बच्चे क्या कर चुके हैं, वोट कर चुके हैं। अब हम आपको पोल का ऑप्शन ओपन कर, ओ, सॉरी चैट का ऑप्शन खोल देते हैं। तो सभी बच्चे अपना ऑप्शन टाइप करें जल्दी से, जिनको चैट सेक्शन में टाइप करना होता है। ठीक है, तो सभी बच्चे अपना ऑप्शन टाइप भी कर चुके हैं। अगर सभी बच्चों ने अपना ऑप्शन टाइप कर दिया है तो क्या करें, आप टाइप करना बंद कीजिए और सामने देखिए स्क्रीन पर। ठीक है, तो दिए गए चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है, which triangle is shown in the given figure. हम देखते हैं कि इस त्रिभुज के अंदर कौन सा, यानी कि ये कौन सा त्रिभुज है। आपने देखा कोण ए कितना है, आपने कहा सर कोण ए हमें दिख रहा है पैंसठ डिग्री, कोण बी कितना है, आपने कहा सर कोण बी हमें दिख रहा है पचपन डिग्री, और कोण सी कितना है, आपने कहा सर कोण सी हमें दिख रहा है साठ डिग्री। यानी कि ये सभी कोण कैसे कोण है, ये सभी कोण नब्बे डिग्री से कम है, क्योंकि अगर आप ए को देखोगे तो ये भी नब्बे डिग्री से कम है, अगर आप बी को देखोगे तो ये भी नब्बे डिग्री से कम है, और अगर आप सी को देखोगे तो ये भी नब्बे डिग्री से कम है। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसके सभी कोण 90 डिग्री से कम होते हैं, क्या कहलाता है वो? वो कहलाता है न्यून कोण त्रिभुज। ठीक है बच्चों, यानी कि इसका ऑप्शन ए सही है क्योंकि न्यून कोण त्रिभुज है, इसके सभी कोण 90 डिग्री से कम है। ठीक है, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। ठीक है बच्चों, तो स्क्रीन पर आपको सही आंसर भी दिख रहा है कि न्यून कोण त्रिभुज। तो अगर इतना सभी बच्चों को समझ में आ गया है तो वो जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ सर हमें इतना समझ में आ गया है, ताकि हम ट्रायंगल्स को और आगे पढ़ सके। ठीक है
इन अपने।
बच्चों, माइक बंद रखो। ठीक है, अब आगे चलते हैं। ठीक है, तो एक बच्चा है गेमिंग प्रो के नाम से, उनको नहीं समझ में आया। देखो जिन बच्चों को समझ में नहीं आया वो क्लास के बाद पाँच मिनट रुकेंगे और उनके जो भी डाउट होंगे, जो भी चीज नहीं समझ में आई है, क्योंकि आपने थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया था और हम एक चीज देख रहे हैं कि ये आपका जो नाम है गेमिंग प्रो के नाम से, वो हमेशा लेट ही आते हैं क्लास के अंदर। हम आपसे बाद में डिस्कस करेंगे कि ऐसी क्या वजह है। ठीक है बच्चे, ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए अभी हमने पढ़ा था त्रिभुज, यानी कि हमने कल यानी कि लास्ट क्लास में हमने त्रिभुज पढ़ा था, हमने त्रिभुज पढ़ लिया था और आज आने के बाद में हमने त्रिभुज को पढ़ा था कि कोणों के आधार पर त्रिभुज, यानी कि कोणों के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं वो हमने पढ़ा था। ठीक है बच्चों, अब हम क्या पढ़ेंगे? अब हम पढ़ेंगे दूसरा टाइप, क्योंकि हमने आपको बताया था कि त्रिभुज को हम दो तरीके से पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे हम कोणों के आधार पर और दूसरा हम पढ़ेंगे इसको भुजाओं के आधार पर। तो अब हम इसका दूसरा टाइप पढ़ने वाले हैं, यानी कि इसका दूसरा फेज पढ़ने वाले हैं जो भुजाओं के आधार पर है, कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे भुजाओं के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। ठीक है बच्चों, देखते हैं, यानी कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, यानी कि ट्रायंगल्स बेस्ड ऑन साइड्स, कि साइड्स के अकॉर्डिंग ट्रायंगल कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, अगर आप देखोगे त्रिभुज के प्रकार किसके, यानी कि भुजाओं के आधार पर, वो भी तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? एक होता है हमारे पास में समबाहु त्रिभुज, जिसे हम बोलते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। दूसरा होता है हमारे पास में समद्विबाहु त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं आइसोस्केलेस ट्रायंगल। और एक होता है हमारे पास में तीसरा विषमबाहु त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं स्केलन ट्रायंगल। ठीक है बच्चों, यानी कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है हमारे पास में समबाहु त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। दूसरा हमारे पास में होता है समद्विबाहु त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं आइसोस्केलेस ट्रायंगल। और तीसरा होता है हमारे पास में विषमबाहु त्रिभुज, जिसको हम बोलते हैं स्केलन ट्रायंगल। यानी कि भुजाओं के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार का होता है। भुजाओं के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार का होता है, एक प्रकार, दूसरा प्रकार और तीसरा प्रकार। और तीनों प्रकार के नाम सामने लिखे हुए हैं कि एक होता है हमारे पास में समबाहु त्रिभुज, दूसरा होता है हमारे पास में समद्विबाहु त्रिभुज और तीसरा होता है हमारे पास में विषमबाहु त्रिभुज। ठीक है बच्चों, तो भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। इतना सभी सभी को समझ में आ गया है तो जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ सर भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं और ये हमें पता लग गया है।
ठीक है, यानी कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है बच्चों, ठीक है ठीक है, अब आप टाइप करना बंद कीजिए और अब हम आगे चलते हैं। ठीक है ठीक है, यानी कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला त्रिभुज सामने देखेंगे सभी बच्चे स्क्रीन पर, तो सबसे पहला त्रिभुज कौन सा होता है हमारे पास में? समबाहु त्रिभुज। ठीक है बच्चे, अभी टाइप करना बंद कर दो और सभी बच्चे सामने स्क्रीन पर देखेंगे। समबाहु त्रिभुज यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्या होता है समबाहु त्रिभुज? यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर माप की है, यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर माप की हैं तो वह समबाहु त्रिभुज होता है। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ बराबर माप की होती है, वह समबाहु त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, देखो सुमित राय के नाम से एक बच्चा है, उनको थोड़ा समझ में नहीं आया है। सुमित, हम आपको अभी थोड़ी सी देर में बताते हैं, ठीक है, आते हैं आपके पास में, आपसे पूछते हैं कि क्या चीज आपको नहीं समझ में आई है। आ, पहले हम एक बार ये बता देते हैं, वरना तो थोड़ा सा रुक जाएगा इनका बीच में। देखो, यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर माप की है तो वह समबाहु त्रिभुज होता है। ठीक है, किस तरीके से आप देखिए सामने स्क्रीन पर कि आपको एक त्रिभुज दिखाया गया है। कौन सा त्रिभुज? त्रिभुज ए बी सी, यानी कि आपको स्क्रीन पर एक त्रिभुज दिखाया गया है, त्रिभुज ए बी सी। अगर इसकी भुजा, भुजा कौन सी होगी? आप कहोगे सर इसकी एक भुजा तो हमें ए सी दिखाई दे रही है, ये रही सर, एक भुजा तो ए सी है। सर दूसरी भुजा हमें क्या दिखाई दे रही है इसकी? सर दूसरी भुजा हमें इसकी ए बी दिखाई दे रही है, ये रही। और तीसरी भुजा क्या दिखाई दे रही है हमें इसकी? सर तीसरी भुजा हमें इसकी दिखाई दे रही है, ये रही। ठीक है, यानी कि अगर तीनों भुजाओं को हम देखें तो आपने कहा सर हमें एसी दिखाई दे रही है, उसके आगे भी एसी कितना है? ए सेंटीमीटर है। एसी कितना है? ए सेंटीमीटर है। अगर आप देखोगे तो आपको स्क्रीन पर यानी कि आपको दिखाई दे रही है कि एसी कितनी है, एसी ए सेंटीमीटर है। अगर आप एबी को देखोगे तो आपको एबी भी कितनी दिखाई दी है, ए सेंटीमीटर है। और अगर आप बीसी को देखोगे तो वो भी आपको कितनी दिखाई गई है, ए सेंटीमीटर। यानी कि त्रिभुज के अंदर तीन भुजाएँ हैं और तीनों की ही माप क्या है, A centimetre, A centimetre, A centimetre, यानी कि तीनों की माप क्या है, बराबर है। तो एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर माप की होती है वो क्या कहलाता है, समबाहु त्रिभुज कहलाता है। अब कोई बच्चा सोच रहा होगा ए क्या होता है, ए कोई भी एक नंबर हो सकता है, हो सकता है वो दो सेंटीमीटर हो तो सभी भुजाएँ कितने की हो जाएँगी, दो सेंटीमीटर की हो जाएँगी। हो सकता है ए हमारा पाँच सेंटीमीटर हो तो सभी भुजाएँ पाँच सेंटीमीटर की हो जाएँगी। ठीक है बच्चों, यानी कि कहने का सिर्फ एक ही मतलब है कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ बराबर माप की हो वह समबाहु त्रिभुज होता है। ठीक है, हाँ साठ सेंटीमीटर भी हो सकता है।
ठीक है, तो इतना सभी को समझ में आ गया होगा। तो इसके अंदर आपको एक महत्वपूर्ण बिंदु, यानी कि इस वाले पॉइंट पर हम आपको स्टार लगाएँगे। आप सभी बच्चे सामने स्क्रीन पर देखें, इस वाले पॉइंट पर हम स्टार लगाएँगे कि समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। यानी कि ये आपको क्या रखना है, ये हमेशा आपको याद रखना है। ये क्या करना है आपको हमेशा याद रखना है कि एक ऐसा त्रिभुज जिसमें प्रत्येक कोण, यानी कि उसका हर एक कोण 60 डिग्री का हो, तो वह समबाहु त्रिभुज होता है। ठीक है, यानी कि वो क्या होता है, समबाहु त्रिभुज होता है, अगर उसका प्रत्येक कोण 60 डिग्री का हो। देखो ये कोण ए कितना दिखाई दे रहा है हमें, 60 डिग्री, यानी कि कोण ए की माप भी कितनी है, 60 डिग्री, कोण बी की माप भी कितनी है, 60 डिग्री, और कोण सी की माप भी कितनी है, 60 डिग्री। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसके सभी कोण 60-60 डिग्री के हो, क्या कहलाता है वो, समबाहु त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, यानी कि आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल में दो चीजें याद रखनी है। एक तो उसकी सभी भुजाएँ बराबर होती है, सभी भुजाएँ क्या होती है, बराबर माप की होती है, और सभी कोण बराबर नहीं होते, सभी कोण 60-60 डिग्री के होते हैं। अब ये 60-60 डिग्री के होते हैं तो बराबर अपने आप ही हो जाते हैं। तो सभी कोण कितने के होते हैं, 60-60 डिग्री के होते हैं। हमें नंबर 60 डिग्री याद रखना है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। ठीक है बच्चों, अगर इतनी चीजें सभी को क्लियर है तो आप जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ सर, हमें समबाहु त्रिभुज के बारे में सब कुछ याद हो गया है कि समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण 60-60 डिग्री का होता है। ठीक है बच्चों, तो अब आगे चलते हैं। ठीक है, अब ये आप टाइप करना बंद कर देंगे सभी और अब हम आगे चलते हैं। यानी कि समबाहु त्रिभुज हमें समझ आ गया है। अब हमने पढ़ा था समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, आइसोस्केलस ट्रायंगल, यानी कि इसको इंग्लिश में प्रोनाउंस करते हैं आइसोस्केलस ट्रायंगल। क्या होता है आइसोस्केलस ट्रायंगल, यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज? यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर माप की है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर माप की है तो वह समद्विबाहु त्रिभुज होता है। कैसे दो भुजाएँ? कोई सी भी दो भुजा, कोई सी भी दो भुजा, यानी कि यहाँ पर हमें, यानी कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है त्रिभुज ए बी सी, यानी कि अगर आप देखोगे त्रिभुज ए बी सी में तो आप कहोगे सर जो इसकी भुजा ए सी है उसकी माप भी ए सेंटीमीटर है, और जो इसकी भुजा ए बी है उसकी माप भी ए सेंटीमीटर है, पर जो इसकी भुजा बी सी है उसकी माप कितनी है, बी सेंटीमीटर। तो आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक ऐसा त्रिभुज है कि ये एक ऐसा त्रिभुज है, हाँ ये एक ऐसा त्रिभुज है जिसकी दो भुजाएँ, एक भुजा ए सी और एक भुजा ए बी बराबर माप की है। तो एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ, जिसकी दो भुजाएँ बराबर माप की हैं, वह समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, ठीक है, हम इसके आगे थोड़ा सा और देखते हैं। हमें इस वाले बिंदु पर भी स्टार लगाना है, तो सभी बच्चे स्क्रीन पर देखेंगे, तो सभी बच्चे क्या देखेंगे, स्क्रीन पर देखेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। क्या लिखा हुआ है स्क्रीन पर कि समद्विबाहु त्रिभुज में, समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी बराबर होते हैं। कि समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने के कोण, सामने के कोण का मतलब क्या होता है? अब आप हमें बताओगे भुजा ए बी के सामने कौन सा कोण है? भुजा ए बी के सामने कौन सा कोण है? आप बताइए भुजा ए बी के सामने कोण ए है, या भुजा ए बी के सामने कोण बी है, या भुजा ए सी के सामने कोण सी है? बताइए भुजा ए बी के सामने कौन सा कोण है? भुजा ए बी के सामने बताइए कौन सा कोण है? ठीक है, भुजा ए बी के सामने सी कोण है। ठीक है, अब आप हमें बताओगे भुजा एसी के सामने कौन सा कोण है? भुजा एसी के सामने कौन सा कोण है? बताइए कोण ए है, कोण बी है, या कोण सी है? आप बताएँगे एसी भुजा के सामने कौन सा कोण है। ठीक है, आ, एक ही बार टाइप कर दिया करो बच्चों, समझ में आ जाता है। ठीक है, हाँ, तो टाइम हमें बचाना है। यानी कि ए बी के सामने आपने कहा सर ए बी के सामने अगर देखेंगे तो सी कोण है। हम दूसरे सर्कल से सर्कल कर देते हैं, दूसरे कलर से। ए बी के सामने आपने कहा सी कोण है, कौन सा कोण है? सी कोण है। फिर आपने कहा एसी के सामने कौन सा कोण है? आपने कहा कोण बी है। ठीक है, तो अगर किसी बच्चे को देखो वही चीज समझाई थी, अगर किसी बच्चे को डाउट है वो तभी हैंड राइज करे, वरना तो वो हैंड राइज ना करे। ठीक है, और अगर किसी बच्चे को डाउट है तो हैंड राइज भी ना करे, वो क्या करे, चैट सेक्शन में अपना कमेंट टाइप कर दे। ठीक है, किसी बच्चे को अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में अपना डाउट टाइप कर दे, तो सोल्व कर दिया जाएगा डाउट। देखो सामने देखो, आपने कहा एबी के सामने कौन सा है? एबी के सामने आपने कहा सर एबी के सामने कोण सी है और एसी के सामने कौन सा है? कोण बी है। ठीक है बच्चों, अब देखो समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी बराबर होते हैं। आपने ये कहा था कि इसके अंदर हमें एसी भुजा, अब आप सामने देखो स्क्रीन पर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें महत्वपूर्ण। एसी भुजा किसके बराबर है? आपने कहा सर एसी भुजा एबी के बराबर है, एसी भुजा एबी के बराबर है। तो एसी के सामने कौन सा कोण है? आप कहोगे सर एसी के जो सामने कोण है वो है कोण बी, और आप कहोगे वो किसके बराबर है? एबी के सामने कौन सा कोण है? एबी के सामने कोण है कोण सी। तो आप इस तरीके से लिखोगे कि जो बराबर भुजाएँ होती है उनके सामने के कोण भी क्या होते हैं? बराबर होते हैं। ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है वरुण, उनके सामने के यानी कि सम्मुख कोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। ठीक है, इतना सभी को समझ में आ गया है, तो आगे चलते हैं। ठीक है, और आप इनको ऐसा भी याद कर सकते हो कि सर त्रिभुज के अंदर तो तीन वर्टेक्स होते हैं, त्रिभुज के अंदर तो तीन शीर्ष होते हैं, यानी कि तीन शीर्ष होते हैं, त्रिभुज के अंदर तीन वर्टेक्स होते हैं। अगर आपको ये निकालना है कि कोई सी भुजा के विपरीत यानी कि इसके सामने कौन सा कोण है, तो आप ये देखो कि सर त्रिभुज के अंदर क्या नाम होता है, ए, सामने देखो स्क्रीन पे जो हम ग्रीन सर्कल पेन से लिख रहे हैं ए बी सी होता है, तो इसमें ए बी नाम आ गया है तो इसके अपोजिट यानी कि इसके सामने सी ही होगा, और इसमें ए सी नाम आ गया है तो इसके सामने बी ही होगा, यानी कि जो कोण यानी कि बच जाता है, भुजा में नहीं आता जो सा शीर्ष, वही उसके सामने वाला शीर्ष भी होता है। ठीक है, इस चीज को हम एक और बार बता देते हैं कि एक समद्विबाहु त्रिभुज यानी कि उसकी दो भुजाएँ बराबर होती है, समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी बराबर होते हैं, बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जैसे कि ये त्रिभुज हमें दिखाई दे रहा है और इसके एसी के सामने क्या है, कोण बी, और एबी के सामने क्या है, कोण सी, ये भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। क्योंकि आपने कहा सर एसी किसके बराबर है, एबी के बराबर है, तो एसी के सामने कौन सा कोण है, आपने कहा सर एसी में तो ए और सी आ गया है तो इसके अंदर बचा बी, यानी कि कोण बी, और एबी में तो सर ए बी आ गया बचा सी, कोण सी के बराबर होगा। क्योंकि किसी भी त्रिभुज के अंदर तीन शीर्ष होते हैं, अगर उनका नाम ए बी सी है तो जो शीर्ष उसकी भुजा में आ गया तो जो सा शीर्ष उसकी भुजा में नहीं आया वही उसके सामने वाला कोण होगा। ठीक है बच्चों, अगर इतनी चीजें सभी को क्लियर हो गई है तो जल्दी से क्या करें, वाई टाइप करें कि हाँ सर हमें इतनी चीजें क्लियर हो गई है। ठीक है, यानी कि सभी को यहाँ तक सारी चीजें क्लियर हो गई है। अब आज चलते हैं आगे। ठीक है, ठीक है, टाइप करना बंद कीजिए और सामने देखिए स्क्रीन पर, यानी कि हमने कितना पढ़ लिया, हमने दो टाइप के त्रिभुज पढ़ लिए, दो प्रकार के, कौन कौन से, एक हमने पढ़ लिया है कि समबाहु और एक हमने पढ़ लिया है समद्विबाहु। अब हम पढ़ेंगे विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है, यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएँ, यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएँ अलग-अलग माप की है, कैसी है वो, अलग-अलग माप की है सभी भुजाएँ, तो वह विषमबाहु त्रिभुज होता है। विषमबाहु त्रिभुज सामने दिखाई दे रहा है। यदि कि हमें एक स्क्रीन पर त्रिभुज एबीसी दिख रहा है, अगर हम देखें त्रिभुज एबीसी, तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे सर त्रिभुज एबीसी में जो भुजा एबी है वो कितनी है, आप कहोगे सर बी सेंटीमीटर। जो भुजा एसी है वो कितनी है, ए सेंटीमीटर, और जो भुजा बीसी है वो कितनी है, सी सेंटीमीटर। कितनी है वो, सी सेंटीमीटर। हम इसको फिर से लिख देते हैं, कितनी है वो, सी सेंटीमीटर, सी सेंटीमीटर। तो आप खुद देखिए सामने आपको क्या सा दिख रहा है, यानी कि सभी भुजाएँ क्या है, अलग-अलग माप की है, सभी भुजाएँ क्या है, अलग-अलग माप की है। तो एक ऐसा त्रिभुज जिसके अंदर सभी भुजाएँ अलग-अलग माप की होती हैं, कैसा त्रिभुज कहलाता है वो, वो कहलाता है आपका विषमबाहु त्रिभुज। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो सामने आप देखिए, यानी कि विषमबाहु त्रिभुज में सभी भुजाएँ अलग-अलग माप की होती है। तो आपको ये भी महत्वपूर्ण बिंदु है, यानी कि आपको इसको भी याद रखना है, क्या, विषमबाहु त्रिभुज के सभी कोण अलग-अलग माप के होते हैं। विषमबाहु त्रिभुज के सभी कोण अलग-अलग माप के होते हैं। ऑल एंगल्स नो सेम। ठीक है, तो इतनी चीजें सभी बच्चे, इतनी चीजें सभी बच्चों को समझ में आ गई है। अगर इतनी चीजें सभी बच्चों को समझ में आ गई है तो आप जल्दी से वाई टाइप करें और हमारे एक क्वेश्चन का जवाब दें। जल्दी से वाई टाइप करें कि हाँ चीजें समझ में आ गई हैं, और फिर आप हमारे एक क्वेश्चन का जवाब देंगे। ठीक है, ठीक है, यानी कि सभी बच्चों को क्या है, इतनी सारी चीजें समझ में आ गई हैं। तो आप जल्दी से सामने स्क्रीन पर देखेंगे, आपने अभी तक तीन नाम पढ़े हैं त्रिभुज के, बस आप टाइप करना बंद करें और सामने देखें कौन कौन से नाम पढ़े हैं। आपने पढ़ा, एक तो पढ़ा समबाहु, समबाहु त्रिभुज, एक आपने पढ़ा सम द्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, और एक आपने पढ़ा विषमबाहु त्रिभुज। क्या पढ़ा आपने? विषम बाहु त्रिभुज। तो सभी बच्चे जिन्होंने अभी तक भी नहीं सुना था वो अच्छे से सुनेंगे, वो सारी चीज यहीं पे रिवाइज हो जाएगी। देखो सम का मतलब क्या होता है? सम का मतलब होता है समान। सम का मतलब क्या होता है? समान। और बाहु का मतलब क्या होता है? बाहु का मतलब होता है भुजा। बाहु का मतलब क्या होता है? भुजा। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ समान हो, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ क्या हो, यानी कि उसकी सभी भुजाएँ समान हो। अगर सभी भुजा समान है तो वो समबाहु त्रिभुज होगा। अगर उसकी सभी भुजा समान है तो आप कह दोगे कि उसका प्रत्येक कोण, उसका प्रत्येक कोण भी कितने का होता है? उसका प्रत्येक कोण भी 60 डिग्री का होता है। ये होता है हमारे पास में समबाहु त्रिभुज। ठीक है, अब देखते हैं समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु, सम का मतलब क्या है? समान। सम का मतलब क्या है? सम।
सर ये समद्विबाहु त्रिभुज कैसे आया?
अभी बताते हैं, एक मिनट। तो सम द्विबाहु का मतलब क्या है कि सम का मतलब तो है समान, और द्वि का मतलब क्या है? दो, और बाहु का मतलब क्या है? भुजा। इसका मतलब क्या है? भुजा। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ समान हो, एक ऐसा त्रिभुज। बच्चे माइक बंद करो, हम आ रहे हैं सिर्फ आप ही के पास में, पूछेंगे आपसे नाम लेकर के आपका कि क्या डाउट है। ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज का मतलब क्या है कि समान, सम का मतलब है समान, द्वि का मतलब है दो, और बाहु का मतलब क्या है? भुजा। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ समान हो, दो भुजा समान हो, वो समद्विबाहु त्रिभुज होता है। और समद्विबाहु त्रिभुज में आपने पढ़ा था, यानी कि बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी क्या होते हैं, यानी कि जो बराबर भुजाएँ होती है उनके सामने के कोण भी बराबर होते हैं, उनके सामने के कोण भी क्या होते हैं, उनके सामने के कोण भी बराबर होते हैं। ठीक है बच्चों, अब आते हैं विषमबाहु पर। ठीक है, आवाज अच्छे से नहीं आ रही है ममता रानी। अच्छा जल्दी से बताइए, सभी को आवाज आ रही है ना अच्छे से? जल्दी से वाई टाइप करें अगर सभी को अच्छे से आवाज आ रही है। ठीक है, हाँ ममता आप एक काम करो, जल्दी से क्लास को रिजॉइन कर लो। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बच्चों, टाइप करना बंद करो और सामने देखिए। ममता आप जल्दी से क्लास को रिजॉइन कर लीजिए। देखिए सामने, बस टाइप करना बंद कीजिए। हाँ देखो, समबाहु समझ में आ गया, यानी कि सम का मतलब होता है समान, बाहु का मतलब होता है भुजा, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ क्या होती है, समान होती है, और प्रत्येक कोण कितने का होता है, नब साठ डिग्री का होता है। प्रत्येक कोण कितने का होता है, साठ डिग्री का होता है। फिर हमने पढ़ा समद्विबाहु त्रिभुज, यानी कि सम का मतलब होता है समान, द्वि का होता है मतलब दो, और बाहु का मतलब होता है भुजा, यानी कि दो भुजाएँ समान हो, यानी कि जिस ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ बराबर हो, समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है, और बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी क्या होते हैं, हमेशा बराबर होते हैं। विषम बाहु का मतलब क्या होता है? देखो विषम का मतलब होता है अलग अलग, विषम का मतलब क्या होता है? अलग अलग, और बाहु का मतलब क्या होता है? भुजा। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ अलग अलग हो, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ क्या हो? अलग अलग हो, सभी भुजा क्या हो? अलग अलग हो, क्या कहलाता है वो? विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। और उसके सभी कोण क्या होते हैं? सभी कोण भी क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। सभी कोण भी क्या होते हैं उसके? अलग अलग होते हैं। वो क्या कहलाता है आपका? एक विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, तो इतना सभी को रिवाइज भी हो गया और समझ में भी आ गया है। तो आप जल्दी से
हाँ, बूंदी देवा और आंगलियां चाट ले बखलिया दे। पर मकिया पता तो बात तू तू तो तू आंगली चाटे से।
सभी बच्चे अपना माइक बंद रखेंगे, सभी बच्चे अपना माइक बंद रखेंगे। ये माइक ओपन करने की जरूरत क्या होती है? ठीक है, तो सभी बच्चे अपना माइक बंद रखेंगे। और अगर कोई बच्चा माइक, ये आशीष क्लास से निकाल दे क्या आशीष को? एक बार समझ में नहीं आ रहा आशीष को, ठीक है, अगर ऐसा करोगे तो क्लास से बाहर निकाल देंगे। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, क्लास से बाहर निकाल दिया आशीष को। ठीक है, सब बच्चे सामने देखेंगे। तो अभी क्या करना है आपको, टाइप थोड़ी देर के लिए आपका चैट सेक्शन बंद किया जाता है। ठीक है, आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई देगा, आपको सभी का उसका आंसर क्या करना है, पोल सेक्शन के अंदर करना है। तो सभी बच्चे इस क्वेश्चन को अच्छे से सोल्व करें और इसका आंसर कहाँ करेंगे सभी बच्चे, पोल सेक्शन के अंदर करेंगे। और जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता, जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता, वो क्या करेंगे, वो अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लें और फिर कहाँ सॉल्व करने के बाद में
का घंटा हो गया भाई।
आशीष को समझ में नहीं आ रहा है, आशीष ब्लॉक कर देंगे हमेशा के लिए क्लास से।
सर इसको ज्वाइन ही मत करो।
तो चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है, चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है, ठीक है, कि which triangle is shown in the figure. तो सभी बच्चे इसको वोट करेंगे, आपके पास में 10 सेकंड का टाइम है, जल्दी से। तो सभी बच्चे अपना पोल के अंदर आंसर कर चुके हैं, ठीक है। तो पोल को बंद किया जाता है। तो जल्दी से जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो अपने चैट सेक्शन में जाएँगे और जल्दी से क्या करेंगे, अपना ऑप्शन टाइप करेंगे। ठीक है बच्चे, जल्दी से टाइप कीजिए सभी बच्चे।
ठीक है ठीक है। तो अभी बच्चे सभी का ऑप्शन टाइप कर दिया है तो टाइप करना बंद कीजिए, सभी बच्चे सामने देखेंगे स्क्रीन पर। ठीक है बच्चों, टाइप करना बंद कीजिए, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। Which triangle is shown in the figure, कि इस फिगर में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है। तो देखते हैं त्रिभुज, आपने कहा सर त्रिभुज एबीसी है, कि जो स्क्रीन पे हमें दिखाया गया है वो क्या है हमारे पास में, त्रिभुज एबीसी है। देखते हैं कि अब इस बार हमें भुजाएँ दे रखी है, हमने देखा कि जो एसी भुजा है वो कितनी है, पाँच सेंटीमीटर। जो हमारे पास में ए बी भुजा है वो भी कितनी है, पाँच सेंटीमीटर। और जो हमारे पास में बी सी भुजा है वो कितनी है हमारे पास में, चार सेंटीमीटर। यानी कि हमारे पास में कितनी भुजाएँ बराबर है, आप कहोगे सर दो भुजाएँ बराबर हैं। और एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ बराबर होती हैं वो त्रिभुज क्या कहलाता है हमारे पास में, वो कहलाता है समद्विबाहु त्रिभुज। क्योंकि विषमबाहु त्रिभुज कौन सा होता है सर, जिसकी सभी भुजाएँ अलग अलग होती है। समबाहु जिसकी सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, और समकोण त्रिभुज वो त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होता है, समकोण कहलाता है। तो सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा इसकी दो भुजाएँ बराबर हैं तो इसका नाम क्या हो गया, समद्विबाहु त्रिभुज। ठीक है, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर क्या है, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। ठीक है बच्चों, देखो फिर से आपका चैट सेक्शन बंद किया जाता है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई देगा और आपको इसका आंसर, यानी कि पहले आप इसको अच्छे से सोल्व कर लो और फिर आपको इसका आंसर कहाँ करना है, पोल सेक्शन के अंदर करना है। ठीक है बच्चों, तो आपको स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाया गया है, आप इसको अच्छे से सोल्व कर लो और इसका आंसर कहाँ करना है, आपको पोल सेक्शन के अंदर करना है। ठीक है, कोई भी बच्चा अपना माइक ओपन नहीं करेगा। तो सभी बच्चे अच्छे से सोल्व कर लें। और जिनके पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो क्या करेंगे, जिनके पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो अपना आंसर बना के लिख लीजिए। अभी आपको चैट सेक्शन में टाइप करने का मौका मिलेगा। ठीक है, तो आपके पास में पांच सेकंड है। <clears throat> पांच, चार, तीन, दो, एक। यानी कि ज्यादातर बच्चे क्या कर चुके हैं, अपना ऑप्शन वोट कर चुके हैं। तो देखते हैं, अब एंड करते हैं पोल को। और जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो जल्दी से जाएँ और अपना ऑप्शन चैट सेक्शन में टाइप करें। ठीक है बच्चों, जल्दी से। ठीक है, तो अभी बच्चे टाइप करना बंद करेंगे और सभी बच्चे सामने स्क्रीन पर देखेंगे, देखते हैं इसका कौन सा आंसर सही है।
ठीक है, ये नवदीप नाम के नाम से जो भी बच्चा है, ठीक है, कोई बात नहीं, इनको भी क्लास से बाहर निकालना है क्या? देखो, अगर क्लास में पढ़ने का मन नहीं होता तो आया ही मत करो। अब ये थोड़ी नहीं कि आपको क्लास से बाहर निकालें। सभी बच्चे सामने देखेंगे तो चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है? ठीक है बच्चों, चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है? तो आपने देखा त्रिभुज एबीसी हमें दिखाया गया है कि त्रिभुज ए बी सी हमें दिखाया गया है, जिसके अंदर हमें दिख रहा है कि इसकी सभी भुजाएँ, आप अगर एसी भुजा को देखोगे चार सेंटीमीटर, अगर आप ए बी भुजा को देखोगे चार सेंटीमीटर, और अगर आप बीसी भुजा को देखोगे चार सेंटीमीटर, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, क्या कहलाता है वो? समबाहु त्रिभुज। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ समान होती हैं, समान यानी कि बराबर माप की होती है, वो क्या कहलाता है आपका? इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज। ऑप्शन ए को अगर देखें, विषमबाहु त्रिभुज, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ अलग अलग होती हैं, विषमबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ बराबर होती हैं, क्या कहलाता है? समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। और समकोण त्रिभुज आप जानते ही हो कि सर एक ऐसा त्रिभुज जिसके अंदर एक कोण नब्बे डिग्री का होता है, क्या कहलाता है वो? समकोण त्रिभुज कहलाता है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही है, देखते हैं स्क्रीन पर, यानी कि हमारा ऑप्शन सी सही है। ठीक है बच्चों, तो आपको स्क्रीन पर फिर से क्वेश्चन दिखाई देगा, तो जल्दी से आपको चैट सेक्शन बंद कर दिया गया है सिर्फ, तो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करना है और आपको इसका आंसर क्या करना है, पोल सेक्शन के अंदर जाके करना है। ठीक है बच्चों, कहाँ पर करना है इसका आंसर? पोल सेक्शन के अंदर जाके करना है। तो आप पहले इसको अच्छे से सॉल्व कर लीजिए और फिर पोल सेक्शन के अंदर इसका आंसर टाइप कीजिए। ठीक है, तो चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है कि which triangle is shown in the figure, which triangle is shown in the figure, कि चित्र में कौन सा त्रिभुज दिखाया गया है। तो पाँच सेकंड है आप सभी के पास में, five four three two one, यानी कि ज्यादातर बच्चे, हाँ आप टाइप कर लीजिए जल्दी से, ज्यादातर बच्चे अपना ऑप्शन टाइप कर चुके हैं।
सर एक मिनट रुको सर।
ठीक है, तो आपका चैट सेक्शन खोला जाता है, जिन बच्चों के पास में पोल का ऑप्शन नहीं आता वो जल्दी से क्या करेंगे, वो चैट सेक्शन के अंदर अपना मैसेज टाइप करेंगे। ठीक है, सामने देखेंगे सभी बच्चे कि which triangle is shown in the figure. ठीक है बच्चे, टाइप करना बंद करते हैं और देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। ठीक है, तो अगर आप देखोगे तो आपको क्या दिखाया गया है, चित्र में त्रिभुज एबीसी दिखाया गया है, और त्रिभुज एबीसी कैसा है, आपने देखा कि सर एसी जो है वो चार सेंटीमीटर है, एबी जो है वो कितना है, छह सेंटीमीटर है, सॉरी पांच सेंटीमीटर है, और बीसी कितना है, छह सेंटीमीटर है। यानी कि इसकी सभी भुजाएं क्या है, अलग अलग है। और एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं अलग अलग माप की होती है, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं अलग अलग माप की होती है, क्या कहलाता है वो, विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। ठीक है बच्चों, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो आपको स्क्रीन पे इसका सही आंसर भी दिखाई दे रहा है कि इसका सही आंसर क्या है। अभी आपको स्क्रीन पर ना एक क्वेश्चन हम टाइप करके दिखाते हैं और जो बच्चा उसका सही आंसर बताएगा वो अपने आप को स्टार मार्क करेगा कि हाँ उसने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया है। ठीक है, तो आपको स्क्रीन पे आप कुछ दिखाई दे रहा होगा और आपको जो एक क्वेश्चन हम दिखाई दे बना के देते हैं अपनी तरफ से, जो बच्चा उसका सही आंसर करेगा वो अपने आप को स्टार मार्क भी करेगा। एक त्रिभुज आपके सामने बनाया जा रहा है। ठीक है बच्चों, तो इस त्रिभुज के अंदर क्या है हमारे पास में कि ये एक त्रिभुज है, सामने स्क्रीन पे आपको दिखाया गया है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है त्रिभुज पी क्यू आर और इसका ये जो कोण है ये 70 डिग्री का है, ये जो कोण है ये भी 70 डिग्री का है और ये जो कोण है ये 40 डिग्री का है। तो बताइए ये कौन सा त्रिभुज है? आपको ऑप्शन वन टाइप करना है कि अगर आपको ऑप्शन वन टाइप करना है, अगर ये क्या है समद्विबाहु त्रिभुज है, अगर ये समद्विबाहु त्रिभुज है तो आपको एक टाइप करना है। ठीक है बच्चों, अगर ये समद्विबाहु त्रिभुज है तो आपको एक टाइप करना है। अगर ये विषमबाहु है तो आपको दो टाइप करना है, अगर ये विषमबाहु है तो आपको दो टाइप करना है, और अगर ये समबाहु है तो आपको तीन टाइप करना है। जल्दी से, यानी कि ये क्या है, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, क्योंकि आपको याद कराया था कि समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजाएँ बराबर होती हैं और दोनों भुजाओं के सामने वाले कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो बच्चे जल्दी से टाइप करें कि इसके अंदर कौन सी दो भुजाएँ बराबर होंगी। भुजाओं का नाम लिखिए कि सर इसके अंदर ये वाली दो भुजा बराबर होंगी। आपको भुजा लिखनी है पहली और फिर आपको लिखनी है भुजा दूसरी। जल्दी से, कौन कौन सी भुजा? देखो भुजा तो कभी एक उससे नहीं लिखी जाती। अच्छा ठीक है, हम भुजाओं के नाम दे देते हैं कि ये जो आर जो वर्टेक्स है इसके सामने छोटी आर भुजा है, ये जो बड़ा क्यू वर्टेक्स है इसके सामने छोटी क्यू भुजा है, और जो पी वर्टेक्स है बड़ा इसके सामने छोटी पी भुजा है। तो अब बताओ कौन सी भुजाएँ बराबर है, अब बताओ कौन सी भुजाएँ बराबर है। फिर से देखो सभी बच्चे स्क्रीन पर कि जो पी के सामने वाली भुजा है वो छोटी पी है, जो क्यू के सामने वाली भुजा है वो छोटा क्यू है, और जो आर के सामने वाली भुजा है वो छोटा आर है। तो बताओ कौन सी दो भुजाएँ बराबर है, कौन सी दो भुजाएँ बराबर है। ठीक है, ये बच्चे ने क्लास लेट ज्वाइन की थी गेमिंग प्रो के नाम से, फ्री फायर गेमिंग प्रो, पर इनके सारे आंसर सही हैं। ठीक है, बहुत सारे बच्चों के आंसर सही है। ठीक है, बहुत सारे बच्चों के आंसर ठीक है। तो इसका सही आंसर देखते हैं कि इसका क्या है, यानी कि इसका सही आंसर ये है कि सर ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, और इसके सामने वाली भुजा क्यू और इसके सामने वाली भुजा आर, यानी कि छोटा क्यू और छोटा आर। छोटा क्यू का मतलब क्या है? पी आर, और छोटा आर का मतलब क्या है? पी क्यू, यानी कि दोनों भुजाएँ क्या आपस में बराबर है। ठीक है बच्चों, तो इतनी चीजें सभी को समझ में आ गई होगी। अगर इतनी चीजें सभी को समझ में आ गई हैं तो वो जल्दी से वाई टाइप करे कि हाँ सर हमें इतनी चीजें समझ में आ गई हैं।